नमस्कार, इस वीडियो में हम बुढ़ापे में होने वाली मानसिक बीमारी की होम्योपैथिक दवा के बारे में जानेंगे, तो आइए समझते हैं। बुढ़ापे में अगर रोगी बहुत बातूनी हो जाए, बात करते करते विषय बदल ले, बोलता ही जाए और शक्की हो जाए, तो ऐसे में Lachesis 200 पोटेंसी की दो बूंद दिन में एक बार कुछ दिन तक सेवन कराने से मानसिक स्थिति ठीक हो जाती है। भयभीत होने के बाद रोगी चुपचाप रहे, अंधेरे में और अकेला रहने से डरे, तो ऐसे में Stramonium 200 पोटेंसी की दो बूंद दिन में एक बार कुछ दिन सेवन कराने से डर खत्म हो जाता है। बुढ़ापे में धन लूट जाने या खत्म हो जाने का डर सताने लगे, बहुत पैसा होते हुए भी हमेशा मेरा पैसा खत्म हो जाएगा यही बात करे, तो Calcarea Fluorica 200 पोटेंसी की दो बूंद दिन में एक बार कुछ दिन तक सेवन कराने से डर खत्म हो जाता है। समय से पहले बुढ़ापा आ जाए, बुढ़ापे में बच्चों सा हरकत करे, बुद्धि की कमी हो जाए, तो baryta carb 200 पोटेंसी की दो बूंद दिन में एक बार कुछ दिन तक सेवन कराने से लक्षण ठीक हो जाता है। जब 50 वर्ष की उम्र में ही व्यक्ति 80 वर्ष का लगने लगे, याददाश्त कम हो जाए, शरीर के अंग हिलने लग जाएं, तो ऐसे में Ambra grisea 30 पोटेंसी की दो बूंद दिन में दो बार कुछ दिन तक सेवन कराने से ऐसा लक्षण में बहुत सुधार आ जाता है और बहुत लाभ मिलता है। जब रोगी कुंवारा हो या जबरदस्ती कामेच्छा दबाने के फलस्वरूप हुए दुष्परिणाम हो जाएं, तो उस दुष्परिणाम को ठीक करने के लिए कोनियम मैक 30 पोटेंसी की दो बूंद दिन में दो बार तक सेवन कराने से बहुत अधिक लाभ मिल जाता है। बुढ़ापे में रोगी गुमसुम हो जाए, चुपचाप बैठा या लेटा रहे, किसी भी काम या बातचीत में रुचि ना ले, निराश रहे, तो ऐसे में सीपिया 200 पोटेंसी की दो बूंद दिन में एक बार कुछ दिन तक सेवन कराने से लक्षण में बहुत सुधार आ जाता है। जीवन भर घुटते रहने, खासकर औरतों में ऐसी समस्या रहे, मन की इच्छा हमेशा दबा रहे और उस इच्छा के कारण, दबा रहने के कारण रोगी अकेला रहना चाहे, जीवन में निराश हो जाए, तो स्टेफिसेग्रिया 200 पोटेंसी की दो बूंद दिन में एक बार कुछ दिन तक सेवन कराने से लक्षण ठीक हो जाता है। जीवन में आए दुख और चिंताओं के कारण रोगी अपने आप में दुखी रहे, आंसू बहाता रहे, खुद को कोसता रहे, किसी को कुछ न बताए और तंबाकू की खुशबू और कॉफ़ी रास न आए, तो ऐसे व्यक्ति को इग्निशिया 200 पोटेंसी की दो बूंद दिन में एक बार कुछ दिन तक सेवन कराने से उसे बहुत लाभ मिल जाता है और लक्षण ठीक हो जाता है।
बुढ़ापे में तुनक मिजाज, कुछ भी पूछे जाने से गुस्सा करे, गुस्सा दबाने से के बाद उनका रोग बढ़ जाए, हमेशा बकबक करता रहे, तो ऐसे में कोलोसिंथ 200 पोटेंसी की दो बूंद दिन में एक बार कुछ दिन तक सेवन कराने से ऐसा लक्षण बिल्कुल ठीक हो जाता है। आशा है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। किसी भी तरह के प्रश्न पूछने के लिए आप वीडियो के अंत में बताए गए मोबाइल नंबर पर भी संपर्क कर सकते हैं। सभी दवा आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पे मिल जाएगा। अगर आपको समझने में किसी तरह की परेशानी है या आप ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं तो मेरे WhatsApp number nine double zero six two four two six five eight पे संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी पुराना रोग है जो ठीक नहीं हो रहा तो आप कमेंट में उस रोग के बारे में बताएं। अगली वीडियो में उस रोग की होम्योपैथिक दवा के बारे में बताया जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।